सब्सक्राइब कीजिए हमारे channel electrical engineering has को और प्रेस कीजिए बेल आइकन को हमारे लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले पाते रहने के लिए।
दोस्तों, मैं Shivam malviya आपका अपने channel electrical engineering में स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है electrical drive, कि हम electrical drive का ब्लॉक डायग्राम क्या होता है, उसके क्या-क्या पार्ट्स होते हैं, इनके बारे में हम बात करेंगे। फ्रेंड्स, हमारा जो Electric Drive हो गया, हमारा इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स दोनों, दोनों ही ब्रांचेज में हमारे एग्जाम में पूछे जाने वाला है। ऐसे भी हमें प्रैक्टिकली काम करते टाइम पे हमें Electric Drive की नॉलेज होनी चाहिए हमारे, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, टॉपिक है electrical drive. तो फ्रेंड्स, पहले बात कर लेते हैं electrical drive में होता क्या क्या। तो फ्रेंड, electrical drive में पावर सोर्स होता है जो हमारा इनपुट सप्लाई होगी, फर्स्ट थिंग। दूसरा होता है power modulator, motor, load, sensing unit and controlling unit, ये हमारा electrical drive के अंदर होता है। तो फ्रेंड्स, इसमें किस पार्ट का, किस हमारा जो पार्ट है इसमें किस पार्ट का क्या काम होता है, इसको हम आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे। तो फ्रेंड्स, जो हमारा पहला पॉइंट है, पहला है वो पावर सोर्स, कि पावर सोर्स क्या होता है। फ्रेंड, पावर सोर्स हमारा AC single phase, AC three phase और डीसी, ये हमारा तीनों में से कुछ भी हो सकता है कि हमारी जैसे भी, जैसी हमने मोटर लगाई है उसके अकॉर्डिंग अगर हमने डीसी मोटर लगाई है तो डीसी सप्लाई यहाँ पे इनपुट में देंगे, एसी मोटर लगाई है थ्री फेस में तो थ्री फेस एसी सप्लाई देंगे, सिंगल फेस एसी मोटर लगाई है तो सिंगल फेस एसी सप्लाई देंगे। तो ये हमारा मोटर की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग यहाँ पे एसी डीसी सप्लाई दी जाती है। एंड फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट पॉइंट है पावर मॉड्यूलेटर, कि हमारा फ्रेंड्स पावर मॉड्यूलेटर क्या होता है। फ्रेंड्स, जो पावर मॉड्यूलेटर होता है ये हमारे जो इनपुट सप्लाई है, जो हम पावर सोर्स जिसे कह रहे हैं, हमारा जो फर्स्ट टॉपिक है पावर सोर्स, इसको मॉड्यूलेट करता है। फ्रेंड्स, तो मॉड्यूलेट मतलब कि मॉड्यूलेट का मतलब क्या होता है, हमारे टाइम माइंड में क्वेश्चन है कि मॉड्यूलेटिंग का एक्चुअल मीनिंग क्या होता है। फ्रेंड्स, मॉड्यूलेट का मतलब हो गया कि एक तरह से ये हमारा जो पावर सप्लाई है उसको हमारा जो एनर्जी, electrical energy कह लें या फिर एसी सप्लाई, डीसी सप्लाई, कुछ भी कह लें अपने उसके अकॉर्डिंग, तो उसको कंट्रोल करती है। हमारा कंट्रोलिंग का मतलब है फ्रेंड्स कि हमारा जो सप्लाई, हमें जो मोटर को जितनी सप्लाई देनी है उतनी आ रही है नहीं आ रही है, अगर तो उसको कम ज़्यादा है या फिर कोई भी प्रॉब्लम है तो उसको कंट्रोल करती है। ये हमारा जो इलेक्ट्रिकल फ्लो है, electrical energy का फ्लो है, उसको कंट्रोल करती है और हमारी जिस नेचर की मोटर है उसके अकॉर्डिंग उसको सप्लाई प्रोवाइड कराती है। मतलब जैसा हमें मोटर की सप्लाई को, जिस तरह की सप्लाई का रिक्वायरमेंट है मोटर को, उस तरह की सप्लाई ये हमारा मोटर को प्रोवाइड कराता है। इसके बाद फ्रेंड्स हमारा नेक्स्ट पार्ट है लोड, कि लोड क्या होता है।
फ्रेंड्स, लोड ये हो गया कि हमने मोटर के साथ मैकेनिकली किस चीज़ को कपल किया, किस चीज़ को कनेक्ट किया है। हमें, हम कोई फैन चला रहे हैं, पंप चला रहे हैं, कोई और मैकेनिकल टूल हो गया, ड्रिल मशीन हो गई, हमारा ट्रैक्शन हो गया, मतलब किस पर्पज़ के लिए हम यूज कर रहे हैं मोटर को, वो जिस पर्पज़ के लिए हम यूज कर रहे हैं वो चीज़ हमारा लोड हो गया कि हमने कहीं उसको किस चीज़ में लगा रहे हैं, कहाँ पे लगा रहे हैं, तो लोड उस चीज़ से डिपेंड है कि हमारा कहीं पंप में लगा रहे हैं तो कभी हम किसी फैन में लगा सकते हैं, ट्रैक्शन मोटर है, किस टाइप की मोटर है तो उसको उस टाइप की पर्पज़ के लिए उसको हम कपल करते हैं, उसको यूज करते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स हमारा नेक्स्ट पॉइंट है कंट्रोल यूनिट। ये कंट्रोल यूनिट क्या होता है फ्रेंड्स? जो कंट्रोल यूनिट होता है ये हमारा पावर मॉड्यूलेटर को कमांड देता है एक तरह से, कि हमारा जो पावर मॉड्यूलेटर है उसको कमांड देता है कि कि हमारी जो मोटर चल रही है ज़्यादा लोड तो नहीं ले रही है, कोई और किसी तरीके का मोटर में फॉल्ट तो नहीं है। तो ये हमारा कंट्रोल यूनिट जो होता है उसको मोटर को पावर मॉड्यूलेटर को कमांड देता है कि हमारी मोटर ओवर लोड तो नहीं हो रही, ओवर स्पीड तो नहीं हो रही, ओवर करंट तो नहीं हो रही, जो भी चीज़ कंट्रोलिंग होगी, कंट्रोल यूनिट हो गया, वो हर तरह का कंट्रोलिंग का हमारे मोटर की ठीक चल रही है, सप्लाई के में प्रॉब्लम, कोई भी प्रॉब्लम आए तो मोटर को ये हमारा पावर मॉड्यूलेटर कमांड देता है और पावर मॉड्यूलेटर उस कमांड के अकॉर्डिंग वर्क करता है, मोटर को हमें सप्लाई प्रोवाइड कराता है या फिर उसको ट्रिप करना होता है। तो ये हमारा जो कंट्रोल यूनिट है मोटर की पूरी की पूरी कंट्रोलिंग हमारी जो कंट्रोल यूनिट पे डिपेंड करती है, क्योंकि कंट्रोल यूनिट जो होता है वही पावर मॉड्यूलेटर को कमांड देता है। फ्रेंड्स इसके बाद हमारा नेक्स्ट टॉपिक है सेंसिंग यूनिट। कि हमारा सेंसिंग यूनिट क्या होता है? फ्रेंड जो हमारा सेंसिंग यूनिट होता है ये हमारा मोटर की लोड को, मोटर की स्पीड को सेंस करता है कि हमारी जो मोटर है ओवरलोड तो नहीं हो रही, ओवर स्पीड तो नहीं हो रही। इसके बाद कोई मतलब मोटर की हर तरह की प्रोटेक्शन जो होती है हमारा सेंसिंग यूनिट पे डिपेंड करता है। जो हमारा सेंसिंग यूनिट होता है मोटर की हर एक छोटी से बड़ी फॉल्ट को या फिर मोटर ठीक चल रही है इस चीज़ को सेंस करके कंट्रोल यूनिट को कमांड देता है। तो फ्रेंड्स ये था हमारा Electric Drive का ब्लॉक डायग्राम। फ्रेंड्स आपको वीडियो जैसा भी लगा हो कमेंट करके जरूर बताना, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना एंड फ्रेंड वीडियो को देखने के बाद शेयर जरूर करना क्योंकि शेयरिंग इज केयरिंग। तो friend electrical electronics and automation से कोई सजेशन हो, कोई डाउट हो या इस वीडियो से रिलेटेड कोई डाउट हो, आप हमें कमेंट करके बताना, हम उसका पूरा सोल्यूशन करेंगे। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए, वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.